नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, एक ऐसी मिसाइल जिसे हासिल करने वाला भारत धरती पर पहला देश था और अब से 10 साल पहले हमने इस मिसाइल का ना सिर्फ टेस्ट किया था बल्कि वो टेस्ट पूरी तरीके से सफल भी हुआ था, लेकिन भारत ने उस मिसाइल के प्रोग्राम को ठंडे बस्ते में डाल दिया। और अब जब भारत के सर पर आफत आन पड़ी है, चीन लगातार हिंद महासागर में एक्सपेंड कर रहा है, तो भारत इसी मिसाइल के पीछे भाग रहा है। इसका कारण यह है कि यही वो मिसाइल है जो चीन की नौसेना में न सिर्फ हिंद महासागर में बल्कि चीन के घर दक्षिणी चीन सागर में घुसकर उनके अंदर खौफ पैदा कर सकती है। इस मिसाइल की एक कैपेबिलिटी है। और आज की जो ये खबर है ना, इसे सुनकर आप अपने माथे पर हाथ मारोगे और कहोगे कि यार ये कितनी सुपर मिसाइल है, इस तरीके की मिसाइल तो अब से 10 साल पहले हमें मिल जानी चाहिए थी, भारत ने इसे क्यों छोड़ा। आपको ये भी बताऊंगा और साथ ही जो खबर निकलकर सामने आई है वो भी डिटेल से बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आप में से बहुत सारे लोग पिछले एक हफ्ते में हमारे साथ नए जुड़े हैं और मैं आप सभी लोगों से कहना चाहूंगा कि यहाँ पर आपको ऐसी ही डिफेंस, फॉरेन पॉलिसी और फाइनेंस से संबंधित बहुत ही एक्सक्लूसिव वीडियो देखने को मिलती है, इसीलिए ध्यान से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि हर एक वीडियो सुपर इंपॉर्टेंट है। चलिए अब वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, इस पूरे मामले की शुरुआत हुई थी मार्च 2013 में। उस समय भारत ने एक नई तरह की मिसाइल का टेस्ट किया था और ये थी submarine launch BrahMos cruise missile, यानी कि जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसका वो वेरिएंट जो आप सबमरीन से पानी के अंदर से लॉन्च कर सकते हो। और ये टेस्ट मार्च के महीने में किया गया था 2013 में और ये टेस्ट पूरी तरीके से सफल रहा था। और आप जानकर हैरान होंगे कि 2013 में ऐसा करने वाला भारत दुनिया का इकलौता देश था। दुनिया में किसी और देश के पास ये टेक्नोलॉजी नहीं थी कि वो एक क्रूज मिसाइल को सबमरीन से लॉन्च कर सके। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख भी सकते हैं। वहीं बात करें इस मिसाइल की और इस टेस्ट की डिटेल की, तो ये टेस्ट हमने पानी के अंदर करीबन 15 मीटर की डेप्थ पर किया था। साथ ही इस मिसाइल ने करीबन 270 किलोमीटर की रेंज हासिल करी थी। इसके अलावा इस मिसाइल को जो भी पैरामीटर्स दिए गए थे वो सब इसने बड़ी आसानी से अचीव किए थे और इसीलिए इस टेस्ट को पूरी तरीके से सफल माना गया था। वहीं बात करें इसके लॉन्च सिस्टम की, तो जहां पर जो नॉर्मल मिसाइलें होती हैं ना, वो सबमरीन के ऊपर जो सिलो बनी रहती हैं वहां से लॉन्च होती है। स्क्रीन पर आप देखिए, ये होती है मिसाइल सिलोज। तो ये जो ब्रह्मोस मिसाइल थी ये इस सिलो से लॉन्च नहीं होती थी, दरअसल ये थोड़ी छोटी थी साइज में, इसी वजह से जो टोरपीडो लॉन्च सिस्टम होता है, जो टोरपीडो ट्यूब्स होती हैं, वहां से इसे लॉन्च किया जाता था। वहां से निकलने के बाद ये तैर कर पानी की सरफेस पर आती थी और उसके बाद वहां से ये हवा में लॉन्च होती थी। हालांकि हैरानी की बात यह है कि 2013 के बाद से अब तक 10 साल हो चुके हैं, इस प्रोग्राम पर कुछ खास प्रोग्रेस नहीं हुई है। ऐसा क्यों? तो इसके पीछे कुछ बड़ा कारण तो नहीं दिया जाता, लेकिन कई लोगों का मानना है कि इसका लॉन्च सिस्टम है वो भारतीय नौसेना को पसंद नहीं आया था, इसीलिए इस पर आगे काम नहीं हो पाया। लेकिन अब इस पर बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। खबर ये कि भारतीय नौसेना एक नए प्रकार की सबमरीन लॉन्च क्रूज मिसाइल बनाने पर काम कर रही है और जो ये नई SLCM होगी, ये ब्रह्मोस SLCM से बहुत ही ज़्यादा एडवांस और बहुत ही ज़्यादा अलग होगी। सबसे पहले तो रेंज का फ़र्क होगा। जो ब्रह्मोस SLCM थी वो 250 किलोमीटर तक जाती थी, ये नए वाली 1000 किलोमीटर तक वार करेगी। दूसरी बड़ी बात, लॉन्च सिस्टम जिसमें सबसे बड़ी दिक्कत थी नौसेना को, वो भी पूरी तरीके से हटा दिया जाएगा। टोरपीडो ट्यूब से नहीं लॉन्च होगी, जो प्रॉपर मिसाइल सीलो होती है, वर्टिकल लॉन्च सिस्टम स्क्रीन पर आप देखिए, कुछ इस प्रकार की सीलो से ही इसे लॉन्च किया जाएगा। और आप जानकर हैरान होंगे कि ये मिसाइल भारतीय नौसेना के लिए इस हद तक जरूरी है कि हम जो P seventy five I project के तहत नई पनडुब्बियां बनाने पर काम कर रहे हैं, उन सभी पनडुब्बियों में इस मिसाइल के लिए स्पेशल मॉडिफिकेशन भी की जाएंगी। यहां तक कि जो पी सेवेंटी सिक्स प्रोजेक्ट है, जिसके तहत हम और ताकतवर पनडुब्बियां बनाएंगे, उसमें भी इस मिसाइल के लिए स्पेशल मॉडिफिकेशन भी की जाएंगी। इससे आप समझ सकते हैं कि भारतीय नौसेना इस मिसाइल को लेकर किस हद तक सीरियस है और इसी वजह से आने वाले समय में इस मिसाइल को लेकर बड़ी-बड़ी खबरें आने वाली है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हालांकि इस पूरे मिसाइल प्रोग्राम पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। Thank you very much for watching video.